इसे पागलपन कहो या दिवान गी बट आज मैं जो आपको बताने वाली हूँ ये सुनकर आप भी मेरी तरह है हैरान होने वाले हो I know आप लोगों में से जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो एक BTS आर्मी है And हर BTS आर्मी का एक सपना जरूर होता है कि वो अपने फेवरिट BTS बोई बैंड से मिल पाएं And as you know BTS से मिलने के लिए आपको South Korea जाना पड़ेगा जो कि without visa and passport के possible ही नहीं है पर जहां तक मुझे लगता है कि BTS से मिल पाना काफी मुश्किल है And बहुत कम लखी आर्मीज होंगे जो BTS से मिले होंगे But अब सुनो दो आर्मी गर्स की एक सची कहानी 13-14 साल की दो लड़कियां BTS से मिलने के लिए इतनी जादा क्यूरियस थी But उन्हें क्या पता था कि BTS से मिलना घर छोड़ने जितना आसान नहीं है But फिर भी वो दोनों घर छोड़का निकल गई इस ट्रीम के साथ कि साउथ कोरिया जाकर BTS से मिलेंगे And उसके बाद पता है क्या हुआ वो साउथ कोरिया जाकर BTS से क्या है मिल पाती वो दोनों तो साउथ कोरिया पहुची नहीं पाई क्योंकि पाकिस्तान के कराची शहर से भागी इन दोनों लड़कियों को लाहोर में पुलिस में पकड़ लिया और पुलिस इंवेस्टिगेशन से पता चला कि दोनों लड़कियां साउथ कोरिया जाने के लिए घर से भागी थी बट आप उन्हें उनके घर वापस भेज दिया गया है लेकिन एक सेकंड अगर आप लोगों में से भी कोई टीनेजर हैं तो प्लीज आप ऐसे गलती बिलकुल भी मत करना क्योंकि पागलपन की एक लिमिट होती है और आप लोग BTS के फैन हो तो एक फैन या आर्मी की तरह सोचो ना यार ऐसे घर से भागने से थोई न बीटियस से मुलाकात हो जाएगी और वो साउथ कोरिया के सरकों पर थोई न घूंगते हैं बट इस ओके वीडियो कैसी लगी कॉमन में बताओ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like and subscribe करना मत भूलना